शाउमी ने अपने घरेलू बजार चीन में 50 इंच मी टीवी 4C4 के HDR TV मॉडल को लॉंच कर दिया है नए मी टीवी 4C50 इंच मॉडल की कीमत 2199 चीनी युवान लगभग 22,700 रुपय रखी गई है इस मॉडल को मी टीवी 4C के 43 इंच और 55 इंच के बीच जगह दी जाएगी फिलहाल चीन के बाहर नए 50 इंच मी टीवी 4C की कीमत के बारे में खुलासा नहीं किया गया है शाउमी ने अपने घरेली बजार चीन में 50 इंच मी टीवी 4C4 के HDR टीवी मॉडल को लाँच कर दिया है नए मी टीवी 4C50 इंच मॉडल की कीमत 2199 चीनी युवान लगभग 22,700 रुपय रखी गई है इस मॉडल को मी टीवी 4C के 43 इंच और 55 इंच के बीच जगह दी जाएगी फिल्हाल चीन के बाहर नए 50 इंच मी टीवी 4C की की कीमत के बारे में खुलासा नहीं किया गया है खुदियां, मी टीवी 4C 50 इंच में 3840X 2160 पिक्सल विजो यूशन के साथ 4K डिस्पले 178 डिग्री व्यूइंग इंगल और 9.5 मिली सेकंड डाइनमिक रिस्पॉंस रेट दिया गया है इस टीवी में 2 इंच और 55 इंच मॉडल्स की तरहें ही 50 इंच मॉडल में भी एंड्रोइड बेस्ट पैच्वाल इंटर्फेस दिया गया है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आई बेस्ट कंटेंट डिलीवरी में मदब करता है और स्पीच रिकॉग्निशन और यूनिफाइड सर्च को स्पोर्ट करता है कनेक्टिविटी के लिहाज से मी टीवी 4C 50 इंच मॉडल में डूल बेंट, 12.4 GHz, 5 GHz, Wi-Fi 800, 2.11 AC और 3 HDMI पोर्ट के साथ ब्लूटूथ भी 4.2 L, 2 USB पोर्ट, आव आउट्पुट और एथिनेट पोर्ट मॉजूद है ये TV HDR10, H.264, H.265, Real, MPEG1, 2 Quarters, WMV3 और VCA जैसे Formats को स्पोर्ट करता है मी टीवी 4C में दो आट डबल्यू स्पीकर्स दिये गए हैं जो Dolby Audio, Audio Dual Decoding को स्पोर्ट करता है और इसमें एक भी Remote Control दिया गया है जो Gesture और Voice Control को स्पोर्ट करता है